हेलो, मेरा नाम है Chandrahas, study smart SSC में आपका स्वागत है। दोस्तों, mensuration का यह पार्ट एट होगा जिसमें हम बात करेंगे Perimeter के ऊपर आधारित कुछ और क्वेश्चंस की। ये Perimeter के ऊपर आधारित लास्ट पार्ट होगा जिसके बाद नेक्स्ट हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे परसेंटेज के ऊपर, जिसके बाद आपकी जो टू डी mensuration है वो ख़त्म हो जाती है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैं जो पिछला क्वेश्चन था उसका आंसर कर दूं। ये क्वेश्चन मैंने आपको दिया था करने के लिए, कुछ लोगों ने आंसर किया है इसका। इसका सही आंसर क्या होगा, कैसे निकालना है, देखिए वैसे तो इसके डायरेक्ट फॉर्मूले होते हैं, आप उस पर पुट करिए आपको आंसर तुरंत मिल जाएगा, लेकिन फार्मूला को छोड़ करके अगर हम इसको सीखना चाहें कैसे करेंगे तो क्या होगा। यहाँ पे कि यहाँ पे लिखा गया है कि कोई ये तीन सर्कल्स हैं और सबके डायमीटर कितने हैं, दस सेंटीमीटर के हैं, मतलब इनके रेडियस पाँच सेंटीमीटर के होंगे, और इनसे ये रबड़ बैंड आपका बंधा हुआ है, तीनों से होकर के जा रहा है, तो आपको इसकी लंबाई निकालनी थी। तो इसमें हमको करना क्या है कि ये यहाँ पे टच हो रहा है और ये यहाँ पे टच हो रहा है, तो जहाँ पे टच हो रहा है वहाँ से हम इसको सेंटर से अगर मिला दें और इन दोनों सेंटर्स को अगर हम मिला दें, दोनों सेंटर्स के बीच की दूरी कितनी है, ये कितनी हो जाएगी, पाँच यहाँ से पाँच यहाँ से, टोटल कितना हो जाएगा दस। और ये रेडियस है तो रेडियस क्या होगी आपकी, बराबर होगी। और आपने ये तो सुन ही रखा होगा कि अगर किसी भी यहाँ पे टेंजेंट पे अगर रेडियस यहाँ पे टच करता है तो ये हमेशा 90 डिग्री बनाता है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि ये क्या है, एक तरीके का रेक्टेंगल ये फॉर्म हो रहा है। तो रेक्टेंगल अगर ये फॉर्म हो रहा है तो आपको क्या करना है कि आमने सामने की जो साइड्स हैं वो क्या हो जाएंगी, बराबर हो जाएंगी, ऐसा आप समझ सकते हैं। तो आमने सामने की साइड्स बराबर हो जाएंगी, तो ये कितना है दस, तो यहाँ भी कितना हो जाएगा, ये भी कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। ओके, सेम काम आप देखिए तो इधर भी कर सकते हैं, वही काम आप यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे ये भी दस है तो ये वाला हिस्सा भी कितना हो जाएगा दस, और सेम काम आप इधर करेंगे तो ये भी वैसे ही हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ये भी हो जाएगा दस। तो ये हमको केवल अभी ये वाली जो लेंथ है रबर बैंड की ये पता चली है, लेकिन कुछ रबर बैंड क्या है सर्कल के साथ यहाँ पे लपेटा हुआ है, इसकी लेंथ भी आपको निकालनी होगी। तो वैसे अगर आप देखिए तो कितना आ जाएगा, दस दस दस, कितना आ गया, तीस आ गया। ओके, तीस तो मिल गया, बाकी ये वाला कितना है ये भी अगर मिल जाए तो हम आसानी से कर सकते हैं काम। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देख पा रहे हैं चीज़ों को, तो यहाँ पे अगर आप ये एंगल निकाल लें तो आपके लिए बड़ा काम आसान हो जाएगा। लेकिन ये एंगल होगा कितना, क्यों, आप यहाँ से इसका निकाल सकते हैं सरकमफ्रेंस। सरकमफ्रेंस का भी मैंने पिछले पार्ट में बताया था, अगर किसी आर का दिया जाएगा तो क्या होगा, टू पाई आर ही होगा, गुणे में क्या कर देना, थीटा बटे में तीन सौ साठ कर देना है। तो थीटा की वैल्यू क्या होगी, अगर ये निकाल लेते हो तो आसान हो जाएगा। तो कैसे निकालेंगे, ये 90 डिग्री है तो इसके सामने वाला ये भी तो कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा कि नहीं, सेम ही है, ये दोनों आपके साइड्स हैं, तो 90 और 90 तो ये कितना हो गया 180। और अगर इनके केंद्रों को आप कनेक्ट करते हैं तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बनता है, तो ये कितना हो जाएगा 60। तो 180 और 60 आपका और जुड़ जाएगा, तो यहाँ पे बचा एंगल कितना 120, तो वही होगा ये 120। तो ये कितना हो गया 120, इसी तरह ये भी 120 और इसी तरह ये भी 120। तो थीटा की जगह पे आप क्या रखेंगे 120।
तो एक आप निकाल लीजिए, एक हुई, एक का ही आप निकाल लीजिए सरकमफ्रेंस, तीन से गुणा कर दीजिएगा। यहाँ पे तीन से गुणा चलिए लिख देता हूँ मैं, और गुणे में थीटा की जगह पे क्या आ जाएगा एक सौ बीस बटे में तीन सौ साठ, सारी वैल्यूज़ को रखिए। तो दो गुणे में यहाँ पे अच्छा पाई की वैल्यू तो पाई ही रखा है, तो आप यहीं से भी सॉल्व कर सकते थे, पाई की वैल्यू नहीं आगे इंक्रीज किया है। बीस इसको तीन बार में काटेगा, तीन इसे तीन बार में काटेगा, ये कितना हो जाएगा टू पाई आर. आर की वैल्यू कितनी है पाँच, पाँच दूनी दस, तो ये कितना आ गया तीस प्लस दस पाई, ये आपको आंसर मिल गया। कौन सा ऑप्शन सही है? सेकंड वाला ऑप्शन सही है। कैसे करना है ये भी आपको बताया और हर एक चीज़ बताई है कि कहाँ से कौन सी चीज़ निकली है। तो कुछ भी अपने आप से अज्यूम करके नहीं चलना है, सारी चीज़ें आपको यहीं पे पता होती हैं, बस आपको निकालना कैसे ये आना चाहिए। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चंस देखते हैं क्या है। ये क्वेश्चन देखिए क्या है आपका SSC CGL tier two में, टीयर वन में पूछा गया था। थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है, कर, करना वैसे आसान है, लेकिन कई बार होता है कि ऐसे जब ऑप्शंस भी आप देखते हैं तो घबरा जाते हैं कि इसका क्या होगा, कुछ सोल्यूशन समझ में नहीं आ पाएगा। पढ़िए क्वेश्चन क्या है। The difference of perimeter and diameter of a circle is x unit, the diameter of a circle is. ध्यान से पढ़िए क्या करा है कि Perimeter और डायमीटर का डिफरेंस करा है एक्स यूनिट है। तो Perimeter कितना होता है टू पाई आर, और डायमीटर कितना होगा, डायमीटर के लिए हम लिख सकते हैं टू आर, ठीक है। तो डायमीटर की वैल्यू क्या होती है, आर से अगर हम निकालते हैं तो क्या होता है डी अपॉन में टू, तो ये आर अगर ये टू इधर चला जाएगा, डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी टू आर, बराबर में कितना दिया गया है एक्स यूनिट। तो अब देखिए यहाँ से कुछ कॉमन आ सकता है क्या, तो हाँ टू आर कॉमन आ सकता है, तो टू आर कॉमन ले लीजिए, क्या हो जाएगा पाई माइनस वन आंसर बचेगा, एक्स हो जाएगा। तो टू आर की वैल्यू आपको डायमीटर की ही वैल्यू बतानी है, तो टू आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी एक्स अपॉन में पाई माइनस वन। मेरे ख्याल से पाँच या दस सेकेंड का एक क्वेश्चन था, कौन सा ऑप्शन सही है देखिए, एक्स अपॉन में पाई माइनस वन। वैसे यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शंस लिखे गए हैं कि आप कंफ्यूज हो जाएं, लेकिन पहला वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। A person observe that he required thirty second less time to cross a circular ground along its diameter than to cover it once along the boundary. If his speed was thirty metre per minute then the radius of the circular ground is. मतलब कोई भी रेडियस यहाँ पे सर्कुलर ग्राउंड है, कह रहे हैं कि कोई पर्सन है जो कह रहा है कि अगर मैं इसके डायमीटर के अलोंग चलता हूँ तो इस पूरे सर्कुलर ग्राउंड को तीस सेकंड कम में तय कर लूँगा, अगर मैं इसके पूरे बाउंड्री के अलोंग चलूँगा तो। तो आपको यहाँ पे दी गई है इसकी स्पीड कितनी है थर्टी मीटर पर मिनट की, और आपको बताना क्या है कि इसकी रेडियस कितनी होगी ग्राउंड की। तो यहाँ पे आपको क्या दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है टाइम का डिफरेंस कितना है थर्टी सेकेंड, मतलब T one minus T two की वैल्यू कितनी दी गई है थर्टी सेकेंड की। तो स्पीड डिस्टेंस वाला अगर फॉर्मूला आपको आता है, स्पीड बराबर क्या होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम, तो टाइम बराबर क्या होता है डिस्टेंस अपॉन में स्पीड।
तो अगर आपको ये पता है कि टाइम का डिफरेंस दिया गया है और यहाँ पे दो आपके सामने जो डिस्टेंस है वो अलग अलग है, एक डिस्टेंस तो आपको डायमीटर तय करना है और एक जो डिस्टेंस है ये इसका क्या है, सरकमफ्रेंस है। तो यहाँ पे इन्हीं दोनों को रखना होगा क्योंकि स्पीड तो दोनों ही केस में फिक्स है। तो बस आप यहाँ पे इसको रिप्लेस कर दीजिए। अगर टी वन की बात करूँ तो इसे क्या लिख सकते हैं, D one upon S minus में टी टू की बात करूँ तो क्या लिख सकते हैं, डी टू अपॉन एस, और ये कितना हो जाएगा, थर्टी सेकेंड। ये थर्टी मीटर पर मिनट है, इसको हमेशा ध्यान रखिएगा कि ये पर मिनट की वैल्यू है। तो यहाँ पे देखिए अगर तो वन अपॉन एस कॉमन हो जाएगा तो वन अपॉन एस को आप कॉमन ले सकते हैं, D one minus D two कर सकते हैं और इसको क्या लिख सकते हैं, थर्टी। एस की वैल्यू कितनी है, थर्टी मीटर पर मिनट, तो थर्टी मीटर पर मिनट है, एस की वैल्यू पर मिनट में दी गई है। तो आप इसे क्या करिए, सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए इसको साठ से भाग दीजिए, क्योंकि एक, एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं। तो ये कितना आ जाएगा, one by two, one by two आएगा। एस पहले से ही अपॉन में है तो ये टू ऊपर पहुंच जाएगा, टू ऊपर पहुंच गया। डी वन और डी टू की वैल्यू क्या रखेंगे, एक तो मान लेता हूँ कि अगर ये आर है तो डी वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू आर, क्योंकि डायमीटर के अलॉन्ग चला है तो ये क्या हो जाएगा, टू आर. माइनस में डी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, पूरा अगर इसका सरकमफ्रेंस देखा जाए तो क्या होता है, टू पाई आर होता है, बराबर में कितना आ गया, तीस आ गया। अब कुछ कॉमन आ रहा है तो टू आर यहाँ से भी और यहाँ से भी कॉमन निकल सकता है, तो बाहर ले लेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर आर, और अंदर क्या हो जाएगा, वन माइनस में पाई, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात रख दीजिए और ये क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा। सात एक कम सात और सात में से बाईस जाएगा कितना हो जाएगा, पंद्रह। तो ये टोटल वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर आर गुणे में पंद्रह बटे सात बराबर में तीस, तो पंद्रह दूनी तीस हो जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा, आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सात बटे दो, जिसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव मीटर। कौन सा ऑप्शन सही होगा, फोर्थ वाला ऑप्शन सही होगा, थ्री पॉइंट फाइव मीटर। मेरे ख्याल से आपको समझ में आएगा कि ये जो स्पीड और डिस्टेंस वाले क्वेश्चंस भी आते हैं इनको भी कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं। इसी के ऊपर एक और क्वेश्चन देखिएगा तो आपका कॉन्सेप्ट और क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा हुआ है। A can go around a circular path eight times in forty minutes. If the diameter of a circle is increased to ten times the original diameter, the time required by A to go round the new path once travelling at the same speed as before. कह रहे हैं कि कोई पर्सन ए है वो किसी सर्कुलर पाथ में चलता है तो कह रहे हैं कि वो 40 मिनट में 8 चक्कर लगा लेता है। मान लेते हैं अगर ये सर्कुलर पाथ है तो इसका वो 8 चक्कर कितनी बार में, कितनी देर में लगा लेगा, 40 मिनट में वो लगा लेगा। कितने चक्कर, 8 चक्कर। कह रहे हैं कि अगर इसी सर्कल का जो डायमीटर है उसको 10 गुना बढ़ा दिया गया है तो बताइए कि अब उस जो नया सर्कल बना है उसका एक चक्कर लगाने में ए को कितना समय लगेगा। तो कैसे करना है आपको, यहाँ पे स्पीड नहीं दी गई है, आपको स्पीड दी गई होती तो आप टाइम निकाल सकते थे, क्योंकि टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। तो सबसे पहला काम क्या करेंगे हम, स्पीड निकालने का काम करेंगे। स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम। तो यहाँ पे डिस्टेंस अगर आप देखें तो डिस्टेंस कितनी है, तो डिस्टेंस यहाँ पे आप सर्कल के क्षेत्र सरकमफ्रेंस को ले सकते हैं, कितना होता है, टू पाई आर. और आपको ये 40 मिनट जो दिया गया एक चक्कर का समय नहीं, 8 बार इस तरह चक्कर लगाएगा तो वो 40 मिनट लगेगा। तो हम क्या करें, इसमें हम 8 से गुणा कर लें और इसको 40 से भाग दे दें, तो टोटल डिस्टेंस कितनी आ जाती है, 16 पाई आर बटे में 40।
आठ दूनी सोलह, आठ पंचे चालीस, तो कितना आ गया टू पाई आर बटे में पाँच। ये क्या आ गई, स्पीड आ गई उसकी। अब अगर हम डायमीटर को दस गुना बढ़ा दें तो डायमीटर को अगर हम दस गुना बढ़ाएंगे तो जाहिर सी बात है उसका जो सरकमफ्रेंस है वो भी आपका दस गुना ही बढ़ जाएगा। तो अब जो नया डिस्टेंस आएगी वो कितनी होगी, पहले जो डिस्टेंस थी टू पाई आर थी, तो जो नई डिस्टेंस होगी वो कितनी होगी, तो उसमें भी हमको दस से गुणा करना पड़ेगा टू पाई आर में, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी पाई आर. अब हमको निकालना क्या है, अब हमको निकालना है कि कितना वहाँ पे समय लगेगा। तो डिस्टेंस मिल गई, टाइम यहाँ पे आपको निकालना है तो स्पीड से आपको भाग देना होगा, स्पीड कितनी है इतनी, तो इससे भाग दीजिए कितना हो जाएगा टू पाई आर और बटे में पाँच होगा तो वो ऊपर चला जाएगा। अब देखिए ये दो इसको दस बार काटेगा, पाई आर से पाई आर कट गया, दस गुणे पाँच कितना आ जाएगा पचास मिनट। यहाँ पे आपको मिनट में ही सारे ऑप्शंस दिए गए थे तो पचास मिनट ऑप्शन तीसरा सही है। मेरे ख्याल से समझ में आया होगा क्या किया है। पहले हमने स्पीड निकाल ली है, स्पीड निकालने के बाद टाइम निकाला है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं क्या है। लिखा हुआ है कि if the difference between the circumference and diameter of a circle is thirty centimetre then the radius of the circle must be. अब यहाँ पे जैसे भी एक क्वेश्चन किया है उसी तरह का क्वेश्चन है कि सरकमफ्रेंस और डायमीटर का यहाँ पे डिफरेंस आपको दे दिया है कितना थर्टी सेंटीमीटर। तो सरकमफ्रेंस का मतलब क्या हो गया टू पाई आर माइनस में टू आर, ये कितना है थर्टी सेंटीमीटर। रेडियस निकालना है तो आप क्या करिए टू आर यहाँ से कॉमन ले लीजिए, कितना हो जाएगा ये हो जाएगा पाई माइनस वन बटे में थर्टी, ये बराबर में थर्टी। तो आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी अगर आप यहाँ से देखना चाहें या फिर थोड़ा सा अगर आपको कंफ्यूजन हो रही हो तो आप यहाँ से इसको कट भी कर सकते हैं, कितनी बार चला जाएगा पंद्रह बार। पाई की वैल्यू आप रख दीजिए कितनी हो जाएगी आर बराबर में बाईस बटे सात माइनस वन बराबर में पंद्रह, सात एक कम सात, बाईस में से चला जाएगा कितना होगा पंद्रह। तो आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी पंद्रह गुणे में पंद्रह बटे सात बराबर में पंद्रह, पंद्रह से पंद्रह कट गया, आर की वैल्यू कितनी आ गई सेवन सेंटीमीटर। तो जब यहाँ पे डेटा आपके सामने रहेगा तो आप आसानी से कर सकते हैं। अभी एक क्वेश्चन देखा था जिसमें एक्स यूनिट वगैरह दिया गया था तो वहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत हो सकती थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। लिखा हुआ है the perimeter of a semi circle is numerically equal to its area, the length of the diameter is. करेंगे कोई सेमी सर्कल है उसका जो perimeter है वो उसके एरिया के बराबर है। सेमी सर्कल का मतलब कुछ इस तरह का आपका शेप होता है, सर्कल का आधा। कह रहे हैं कि इसका जो perimeter है मान लेते हैं दस है तो उसका एरिया भी कितना है दस है, न्यूमेरिकल वैल्यू दोनों की बराबर है। तो आपको इसका डायमीटर निकालना होगा। सेमी सर्कल के यहाँ पे अगर क्वेश्चन आते हैं तो थोड़ा सा कंफ्यूजन इसके perimeter में होता है। जैसे हमको पता है सर्कल का perimeter कितना होता है टू पाई आर, तो हम निकालना होता है अगर सेमी सर्कल है तो हम कहते हैं आधा होगा तो कितना हो जाएगा दो से भाग दे देंगे कितना आ जाएगा पाई आर, जबकि ये गलत है। क्यों? क्योंकि अगर सेमी सर्कल हम यहाँ पे कहते हैं तो ये वाला आर्क तो आधा रहेगा लेकिन साथ में ये वाली जो डिस्टेंस है ये भी ऐड हो जाती है। तो ये कितनी होती है डायमीटर के बराबर मतलब टू आर होती है। तो मतलब pi r plus two r ये होता है सेमी सर्कल का perimeter. तो ये अगर नहीं पता है आपको तो गलती कर बैठेंगे। और ये किसके बराबर होगा पाई आर स्क्वायर बटे में दो, क्योंकि क्या है सेमी सर्कल है, सर्कल का आधा। सारी वैल्यूज को आप सब्स्टिट्यूट करिए। देखिए आर यहाँ पे कॉमन है तो आर कॉमन निकल जाएगा, तो पाई प्लस दो हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर बटे में दो है, आर से एक आर कट जाएगा, पाई की वैल्यू रखेंगे बाईस बटे सात, तो बाईस बटे सात प्लस दो, और यहाँ पे भी रख दीजिए बाईस बटे सात, तो सात नीचे जाएगा, कितना हो जाएगा चौदह, और गुणे में आर, सात दूनी चौदह, और ये कितना हो जाएगा छत्तीस, तो ये कितना गया छत्तीस बटे सात, और ये कितना आ जाएगा बाईस बटे चौदह गुणे में आर, सात दूनी चौदह और दो ग्यारह बार कट गया, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाती है छत्तीस बटे में ग्यारह। आपको निकालना क्या है डायमीटर, कंफ्यूज मत होइएगा कभी भी, डायमीटर निकालना है मतलब टू आर की वैल्यू निकालनी है, तो टू आर का मतलब क्या होगा, इसमें भी आप दो से गुणा कर दिए, कितना हो जाएगा बहत्तर बटे ग्यारह, तो कितनी बार कटेगा छः बार कटेगा, तो ये कौन सा आंसर आ जाएगा six is to six by eleven metres, third वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, छः बार काटेंगे, छः इसका क्या बचेगा शेषफल बचेगा, रिमाइंडर बचेगा, तो ये आपका इस फॉर्म में लिखा जाएगा, थर्ड वाला ऑप्शन सही होगा। तो सेमी सर्कल का कभी भी केस होगा, Perimeter बस इसका इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में आपको कंफ्यूजन हो सकती है, तो इसको आप ध्यान से करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, the perimeter of a rhombus is 40 centimetre, if one of the diagonal be 12 centimetre long then what is the length of the other diagonal is. तो आपको इसके बारे में बताना है। तो कोई भी रोम्बस है, रोम्बस का मतलब क्या होगा, इसकी चारों साइड बराबर होती हैं, लेकिन ये क्या होती है 90 डिग्री नहीं होता है, मतलब वर्ग नहीं होगा, यहाँ पे 90 डिग्री नहीं होगी, लेकिन चारों साइड्स इसकी बराबर होती हैं। तो अगर इसका Perimeter यहाँ पे दिया गया और इसको नाम दे दूं मैं ए बी सी डी, और ये इसके डायगोनल्स हैं, ये ऐसे डायगोनल्स बना देते हैं। चलिए Perimeter दिया गया है मतलब फोर ए की वैल्यू दिया गया है, कितना है चालीस, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस, मतलब हर एक साइड कितनी है दस सेंटीमीटर के बराबर है। ये क्या है ओ। और आपको अगर रोम्बस की प्रॉपर्टी नहीं पता है तो आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे। अगर हम मान लेते हैं एसी की वैल्यू या फिर डीबी की वैल्यू कितनी है बारह, एक डायमी एक डायगोनल इसका दिया गया है कितना बारह सेंटीमीटर लंबा है, तो ओ डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी छः और ओ बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी छः, क्योंकि इसको आधे आधे भाग में काटते हैं। तो अगर आपको ये नहीं पता कि डायगोनल जो होते हैं रोम्बस के वो 90 डिग्री पे कट करते हैं, तो आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे। ये प्रॉपर्टी अगर पता है तो होगी खत्म, अब इस क्वेश्चन को कुछ करने की जरूरत नहीं। आपको क्या पता है कि 90 डिग्री है, ये 6 है, ये 10 है, तो ये कितना होगा 8 होगा। ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट बना रहा है, मतलब पाइथागोरस थ्योरम इसमें लगा देते हैं आप। तो कर्ण का जो या जो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर होता है वो किसके बराबर होता है, जो भी इसका बेस होता या फिर जो भी इसकी परपेंडिकुलर होता और हाइट हाइट होती या फिर बेस होता उसके स्क्वायर के सम के बराबर होता। तो ये फॉर्मूला तो आपको पता ही होगा, एच स्क्वायर बराबर क्या होता है base square plus perpendicular square. तो ये लगाएंगे तो आपको पाइथागोरियन ट्रिपलेट के बारे में अगर पता है तो ये पता होगा कि अगर छः है और इसका हाइपोटेन्यूज दस आया तो यहाँ पे आठ होगा। एक पता चल गया तो दूसरा भी कितना होगा आठ, और आठ और आठ कितना हो गया सोलह। दूसरे डायगोनल की लेंथ निकालनी थी, मेरे ख्याल से पाँच सेकंड का ये क्वेश्चन था, कितना आ गया तीसरा वाला ऑप्शन सही हो गया, टिक करिए और आगे बढ़िए।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या है, the perimeter of triangle is 30 centimetre and its area is 30 centimetre. Perimeter देखिए किसी ट्रायंगल का और एरिया बराबर है। If the largest side measures thirty thirteen centimetre, what is the length of the smallest side of the triangle is. चलिए, ये आपका क्या है, ट्रायंगल है। ट्रायंगल के बारे में कुछ बताया नहीं गया है कैसा ट्रायंगल है। मान लेते हैं ए बी सी, ये आपका ट्रायंगल है। इसका Perimeter बता रहे हैं कितना है, 30 सेंटीमीटर का है। तो अगर मैं साइड्स को मान लूं ए बी सी, तो A plus B plus C की वैल्यू कितनी है, 30 सेंटीमीटर। और एक साइड बता रहा है कि वो 13 सेंटीमीटर की है, जो कि सबसे बड़ी है। ये भी बता रहा है लार्जेस्ट साइड है। तो लार्जेस्ट साइड मतलब ए मान लेता हूँ, तो बी प्लस सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 30 माइनस में 13, कितना हो जाएगा, 17। तो बी प्लस सी की वैल्यू कितनी आ गई, 17। मान लेते हैं जो बड़ी साइड आपने मानी है ए मानी है या सी मान लीजिए, कोई भी मान लीजिए। तो अगर मान लेते हैं ए मानी हमने कितनी, 13 सेंटीमीटर ये है, तो बाकी की दोनों साइड कितनी हो जाती हैं, 17 सेंटीमीटर की हो जाती हैं। तो मतलब बी और सी को अगर आप जोड़िए तो कितना आ जाएगा, 17 सेंटीमीटर आ जाएगा। इसके बाद आपका काम क्या है, बस अगर थोड़ा सा अगर आप दिमाग लगाते हैं तो इस क्वेश्चन को बड़े आसानी से कर सकते हैं। बाकी दोनों साइड आपको निकालना है बी प्लस सी की वैल्यू क्या होगी, और उसका सबसे आसान तरीका क्या है कि अगर आप ये समझते हैं कि 13 सेंटीमीटर का है और दो साइडें जोड़ करके 17 सेंटीमीटर आनी है, तो उनका क्या पॉसिबल आउटकम हो सकता है। तो एक 5 मानिए, दूसरा 12 मानिए। पाइथागोरियन ट्रिपलेट जो मैंने आपको बताया है बार बार, वही काम आ रहे हैं। ये 90 डिग्री आपका हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, 5 का स्क्वायर 12 का स्क्वायर जोड़ेंगे तो 13 के स्क्वायर के बराबर होगा। क्यों हमको ऐसा लगा कि यही आपका हो सकता है, ये भी समझना जरूरी है, क्योंकि हमको पता है कि 13 सेंटीमीटर लार्जेस्ट साइड है, बाकी की दोनों साइडें जो होंगी वो आपकी इससे छोटी ही होंगी। तो और तो यहाँ पे क्वेश्चन में कोई हिंट प्रोवाइड किया नहीं गया है जिसके आधार पर आप क्वेश्चन निकाल सकते हैं, आंसर निकाल सकते हैं ना, तो यहाँ पे नन ऑफ दिस का ऑप्शन है। तो एक ही ऑप्शन बचता है कि आप पाइथागोरियन ट्रिपलेट का फॉर्मूला यहाँ पे लगाइए, और अगर आपको पता है पाइथागोरियन ट्रिपलेट क्या क्या होते हैं तो आसानी से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से Perimeter वाले सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए होंगे कैसे करने हैं, और Perimeter का ये जो पार्ट है यहीं से समाप्त होता है। Perimeter के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आएगा आप आसानी से कर पाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे मेल कर सकते हैं या फिर कमेंट कर सकते हैं, जिनको अगर मुझे लगेगा कि अच्छे क्वेश्चन हैं तो उनको मैं अपने वीडियो में शामिल कर लूँगा। वीडियो अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। और आपने अगर अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया, Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपको सारे वीडियोस के जो लिंक हैं वो तुरंत के तुरंत मिलते रहेंगे। नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे परसेंटेज के ऊपर क्वेश्चन, जो कि यहाँ पे mensuration में पूछे जाते हैं, परसेंटेज बेस्ड होते हैं। उन क्वेश्चंस को देखेंगे कैसे करते हैं और क्या उसमें खास बात होती है। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह के वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगे और आपकी प्रिपरेशन और अच्छी होती रहेगी। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day and bye.